Hello and welcome back to my channel. आज का टॉपिक है how_to_rememberbiganswers। आज के इस वीडियो में हम कुछ ट्रिक्स देखेंगे। उन ट्रिक्स के बेसिस पर हम बड़े आंसर्स को कैसे लर्न कर सकते हैं वो हम सीखेंगे। और इन ट्रिक्स को हम तीन सब्जेक्ट में डिवाइड कर देंगे, फर्स्ट english, सेकंड history और थर्ड science, क्योंकि इन तीनों सब्जेक्ट में बड़े-बड़े answers होते हैं जो हमें लर्न करने में काफ़ी डिफिकल्ट पड़ते हैं। और इन तीनों सब्जेक्ट में जो answers के पैटर्न होते हैं उनमें थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर फर्स्ट पर जो method है उसका नाम है link_method। उस method को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं अमेजोनास का। अमेजोनास एक स्टेट है ब्राज़ील का। अभी हमें उसे याद रखने के लिए एक कीवर्ड चाहिए या फिर कोई एक वर्ड चाहिए जो उससे लिंक्ड हो। तो उसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल रहेगा अमेजोन का। अमेजोन से आपने कई बार शॉपिंग भी की होगी। नंबर सेकंड पर है story_method। इस story_method में कोई एक पैसेज या फिर कोई एक आंसर होगा, उसे आपको एक छोटी सी स्टोरी में कन्वर्ट करना है। ये पूरा टोटली आपके इमेजिनेशन होता है कि उस पैसेज में जो भी कीवर्ड्स है उनको आप स्टोरी में कैसे लिंक करते हो और आपकी इमेजिनेशन कैसी है। और वो स्टोरी ऐसी होनी चाहिए जो आपको याद रहे, या ऐसी नहीं कि आपको बार-बार उस स्टोरी को याद करना पड़े कि ना स्टोरी में ये कैरेक्टर था, वो कैरेक्टर था, उसने ऐसा किया। एक बार में ही वो पूरी स्टोरी आपको याद रह जानी चाहिए। हमारा थर्ड method है flowchartmethod। इस method में जितने भी कीवर्ड्स होते हैं पैराग्राफ में, उन कीवर्ड्स को हमें एक फ्लो चार्ट में कन्वर्ट कर देना है। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, Yogesh is my best friend. तो सबसे पहले बॉक्स में हमने योगेश लिख दिया, सेकंड में बेस्ट लिख दिया और थर्ड में फ्रेंड लिख दिया। तो अभी इन तीनों method को समझने के लिए हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। तो link_method समझने के लिए हम ब्राज़ील के मैप को अभी रिफ़र करते हैं। आप कुछ और भी रिफ़र कर सकते हो इसे समझने के लिए या फिर अप्लाई करने के लिए। तो जैसे कि हमने पहले देखा था, तो सबसे पहले वही एग्जाम्पल लेते हैं अमेजोनास का। तो अमेजोनास को हम अमेजोन के साथ लिंक करते हैं, अमेजोन कंपनी। अभी सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं ब्राज़ील के मैप में आपको रेड सर्कल दिख रहा होगा भैया का, भैया। आप उसको स्पेलिंग को प्रोनाउंसिएशन अपनी तरफ से कर सकते हैं, क्योंकि ब्राज़ील का मैप वैसे थोड़ा हार्ड रहता है समझने के लिए। तो हम उसे लिंक करेंगे कोई दो भाई के साथ, जैसे कि आपका कोई भाई हो, ऐसे। थर्ड एग्जाम्पल हम लेते हैं साओ पोलो का। उसके लिए आप पोलो याद रख सकते हैं। आजकल सब लोग पोलो खाते हैं, एक टाइप की मिंट आती है, एकदम मस्त आती है, एकदम ठंडी, तो आप उसे रिफ़र कर सकते हैं। या फिर आपको अगर इसके अलावा कोई और एग्जाम्पल आपको पसंद आता है या फिर आपको वो ईजी रहता है तो आप वो रिफ़र कर सकते हैं। तो अभी फटाफट story_method देख लेते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले english का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। Whatwasthesecretofmahaswamijisfitnessevenattheageof102 years। तो यहाँ पे हम एक महास्वामी जी का कैरेक्टर ले लेते हैं। अभी वह उनके कैरेक्टर में यहाँ पे बताया गया है कि वो उनकी स्पिरिट थी कि व्हाट कैन आई गिव, यानी कि उनका स्वभाव था कि वो क्या दे सकते हैं, हमेशा वही सोचते थे। उनके पास क्या है वो ये नहीं देखते थे, वो क्या दे सकते हैं अपने पास से वो हमेशा सिर्फ देखते थे। ये बहुत ही साफ मन के थे और ये बहुत पवित्र आदमी थे और यही सब कारण थे उनके 102 साल तक जीने का कारण। तो इसके लिए हम महास्वामी जी का एक कैरेक्टर ले लेते हैं और साथ में कोई एक काम गरीब, किसी एक गरीब का कैरेक्टर ले लेते हैं हम। तो आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि महास्वामी जी के पास एग्जाम्पल पे एक कुछ आम है, तीन आम है, तो उनका जो स्पिरिट था व्हाट कैन आई गिव, तो उनके पास सिर्फ तीन आम थे खाने के लिए, वो भी उन्होंने उस भिखारी को दे दिए। तो इस शॉर्ट स्टोरी से हम महास्वामी जी का कैरेक्टर पता कर सकते हैं कि उनकी स्पिरिट कैसी थी, व्हाट कैन आई गिव. तो भी history का देख लेते हैं, उसमें है agrotourism का शॉर्ट नोट। तो उसमें क्या है, सबसे पहले agrotourism को हम समझ लेते हैं। agrotourism यानी टूरिज्म रिलेटेड टू एग्रीकल्चर, उसे हम कहते हैं agrotourism. agrotourism बहुत रैपिडली डेवलपिंग हो रहा है, खास करके जो अर्बन पीपल होते हैं वो एग्रीकल्चर को समझने के लिए गाँवों में ऐसे माइग्रेट करते हैं, जिससे वो और अच्छी तरीके से समझ पाए। कुछ साल वहाँ बिताते हैं या फिर कुछ टाइम के लिए वो सीखते हैं वहाँ पे कि ये टूरिज़्म और ये काफ़ी रैपिडली डेवलप हो रहा है। तो आप इन पिक्चर्स में देख सकते हैं कि ये फॉरेनर्स यहाँ पे एग्रीकल्चर को सीख रहे हैं। तो अभी आप इस बंदे को ले लेते हैं, समझ लेते हैं कि ये जो भी रैपिडली डेवलपिंग हो रहा है agrotourism में, ये उसका पहले हेड था, वो ये सब संभालता था। तो agrotourism धीरे धीरे डेवलप हो रहा था, धीरे धीरे और डेवलप हो ही रहा था कंटिन्यूसली। फिर इनके जो पूर्वज थे वो थे फार्मर। तो अभी इन्होंने क्या सोचा कि अभी अभी इनका इंटरेस्ट इसमें से निकल गया इस पोस्ट से, तो उन्होंने फार्मिंग चालू की। तो इन्होंने भी थोड़ा agrotourism को समझा और फिर अलग-अलग जगह पे रिसर्च करने गए, जैसे कि एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर हो गया, फिर यूनिवर्सिटीज़ हो गई, इसराइल की जो काफ़ी फेमस एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं वहाँ पे, वो सब सीखा इन्होंने। तो सबसे पहले फटाफट science देख लेते हैं। उसका क्वेश्चन है science में, whichfactorshaveaneffectontheenvironment। अभी इसका आंसर है environment is affected by natural factor and artificial factor. तो हम दो कैरेक्टर ले लेते हैं, एक नेचुरल फैक्टर के बेस पे और एक आर्टिफिशियल फैक्टर के बेस पे। अभी ये नेचुरल फैक्टर है तो हम नेचुरल फैक्टर को एज ए ह्यूमन देख सकते हैं। नेचुरल है इसलिए नेचुरल ह्यूमन पे सूट करता है, और ये आर्टिफिशियल है इसलिए हम एक कैरेक्टर रोबोट का ले लेते हैं। तो एक ह्यूमन और एक रोबोट के दो ऐसे कैरेक्टर। जो ह्यूमन है इसके पास बहुत सारी पावर्स है, मैजिकल पावर्स है। इनमें से कुछ पावर्स है कि इन पावर्स से ये अर्थक्वेक ला सकता है, फ्लड ला सकता है, आग लगा सकता है, एकदम ड्रॉट ला सकता है, एक्सेट्रा। ऐसी कई पावर है इसके पास।
सिमिलरली ये रोबोट के पास भी ऐसी कुछ पावर्स है, जैसे कि डिफॉरेस्टेशन, और ये अपने जैसे कॉपीज बनाता है तो उसमें सारा बहुत सारा गार्बेज वेस्ट आता है, उसमें बहुत सारा प्लास्टिक होता है जो डिस्पोजेबल नहीं होता है। वैसे इनके पास ऐसी कई पावर्स है इस रोबोट के पास भी। तो इसकी मदद से काफ़ी पॉल्यूशन कर सकते हैं और ये काफ़ी इम्बैलेंस भी ले आते हैं। इससे जो बायोटिक फैक्टर होता है उससे काफ़ी अफेक्ट होता है। छोटी छोटी कड़ियों को एक साथ ऐसे मिला के एक ऐसे पूरी स्टोरी बना सकते हैं। ये story_method इतना इजी नहीं है क्योंकि अभी हम इससे छोटे छोटे answers ले रहे हैं, क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी इसलिए हम बिग answers नहीं ले रहे हैं। तो आपको अगर इसे प्रैक्टिस करना है तो आपको इसे खुद प्रैक्टिस करना होगा बिग answers के साथ। मैक्सिमम आजकल कोई भी आंसर एक पेज दो पेज का होता है, टेंथ तक की मैं बात कर रहा हूँ। चार पांच लाइन में अगर दो से तीन कैरेक्टर होते हैं तो एक से दो पेज में कम से कम पाँच से दस कैरेक्टर ही होंगे, और पाँच से दस कैरेक्टर की स्टोरी कोई इतनी बड़ी नहीं होगी और उसे याद करने में भी इजी रहेगा। अभी डिपेंड करती है कि आपकी स्टोरी कैसे है। तो भी हम नेक्स्ट मेथड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेथड है हमारी flow_chart_metod। ये इतनी हार्ड मेथड नहीं है, आप इसे इजीली कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। बट इसमें प्रॉब्लम एक ही आती है कि अगर आप इसे बहुत बड़े एक पेज दो पेज के फ्लो चार्ट अगर आप बनाते हो तो इससे आपकी डिफ़िकल्टी कुछ 25% तक ही कम होगी, ज़्यादातर आपको तो याद करना ही पड़ेगा। तो फर्स्ट हम english में देख लेते हैं, उसमें जो सेम पैराग्राफ हम सेम क्वेश्चन ले लेते हैं। Whatwasthesecretofmahaswamijisfitness even the after age of 102 years. अभी यहाँ पे कीवर्ड्स हमें याद रखना है। तो कीवर्ड्स है महास्वामी जी स्पिरिट सबसे पहला, सेकंड है what can I give, third है feminist mind and feminist body. अभी यहाँ पे हमें जितना हो सके उतना वर्ड को कंप्रेस करना है। अभी आप यहाँ पे एंड लिखोगे ए एन डी, उससे अच्छा आप ये एंड का साइन कर दो। और यहाँ पे आप विथ ऑफ हर ये सब लगाने की जगह आप डायरेक्ट जो शॉर्टकट में आप लिख सके उतना लिखिए। flow_chartmethod में है ना, आपको एक लाइन का कभी भी एक पूरा सेंटेंस नहीं भरना है एक बॉक्स में, कम से कम चार से पांच वर्ड ही भरने हैं। एक सेंटेंस लिख देंगे आप तो उसका कुछ मतलब नहीं रहेगा, flow_chartmethod पूरा वेस्ट जाएगा आपका। अभी नेक्स्ट बॉक्स में है feed strength and keep strong. यहाँ पे हमने एंड को कंप्रेस कर दिया और फीड्स के बाद हिस है तो हमने हिस को निकाल दिया। बट आपको जब आंसर लिखे तब आपको याद रखने के बीच में हिज है और वहाँ पे हिम है, आपको ऐसे भूल नहीं जाना है बिल्कुल। आपको ये शॉर्टकट तरीका है जिससे आप इसे याद कर सकते हैं। बट इसमें बीच में ऑफ, हर, हिज, हिम ये सब भी आता है तो आपको वो सब भी पुट करना है बीच में। और बाद में आप लास्ट में आपको चेक कर लेना है। मोस्टली क्वेश्चन में हर बार ऐसा होता है कि लास्ट में आपको क्वेश्चन रिपीट किया गया होता है, जैसे कि यहाँ पे this was the secret of his fitness even the age of 102। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको आपको पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना है, क्वेश्चन रिपीट लिख देना है, क्वेश्चन लिख देना है। तो इससे सबको समझ जाना है कि यहाँ पे लास्ट में क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है।
अभी history देख लेते हैं। history में सेम agrotourism है, तो agrotourism सबसे पहले लिखेंगे और ब्रैकेट में एग्री टूरिज्म लिखेंगे, जिससे हमें याद रह जाएगा कि agrotourism which is also known as agri tourism. तो खाली ब्रैकेट में आपको एक वर्ड याद रखना है, बाकी का तो आप ओन में भी बना सकते हैं। फिर बाद में है इन रैपिडली डेवलपिंग, डेवलप बहुत जल्दी हो रहा है। फिर सेकंड बॉक्स में है स्पेशली अर्बन पॉपुलेशन, यहाँ पे आपको अर्बन पॉपुलेशन मेंशन करना है। फिर ब्रैकेट में लिखना है exposure to rural life and agri. आपको ऐसे इसको आप कंप्रेस कर सकते हैं डॉट लगा के एग्री करके, क्योंकि हमें तो पता ही है कि agrotourism होगा, एग्री टूरिज्म होगा, एग्रीकल्चर होगा, ये हमें पता है। फिर थर्ड बॉक्स में है visiting agriculture research centre agriculture university country Israel where experiment done of agriculture. यानी कि हमें यहाँ पे बहुत ही कंप्रेस करके लिखना है जितना हो सके, बट ऐसा नहीं कि हमें बाद में याद ही ना रहे इतना कंप्रेस करने के बाद। आप जिस लेवल तक का कंप्रेस करके याद रख सकते हैं उत-, उस लेवल तक का ही आपको कंप्रेस करना है। और आपको कंप्रेस करना है, ऐसा नहीं कि बाद में नहीं करना है तो आप उसका कुछ मतलब ही नहीं रहेगा कि एक लाइन हमने एक बॉक्स में लिख दी, दूसरे लाइन हमने दूसरे बॉक्स में लिख दी, इसका कुछ मतलब नहीं है। ज़्यादातर पेज वेस्ट होंगे सिर्फ आपके। science का फ्लो चार्ट बहुत ही ईजी है। फर्स्ट बॉक्स में है environment is affected, सेकंड में है natural and artificial factor, third में है एन एफ यानी नेचुरल फैक्टर, उसमें earthquake, floods, fire, droughts etcetera. फिर फोर्थ में है ए एफ यानी आर्टिफिशियल फैक्टर, उसमें है deforestation, industrialisation, use of excessive pesticides and fertilization and unorganic garbage disposal etcetera. फिर फिफ्थ में है कॉज पॉल्यूशन, फिर है क्रिएट इम्बैलेंस एंड लास्ट में है अफेक्ट बायोटिक फैक्टर। इन सारे बॉक्स में हमने सब कीवर्ड्स को ही लिया है। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आप इन मेथड्स को अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं या फिर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप उसे कमेंट में ज़रूर डाल सकते हैं, हम उन क्वेश्चंस के ऊपर एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो इस पूरे वीडियो में हमने जितनी भी ट्रिक्स देखी वो आपको एक बार देखने पर समझ में नहीं आएगी या फिर आपको उसे कैसे अप्लाई करना है ये आप नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए इन ट्रिक्स को आपको खुद एक बार अप्लाई करना होगा और ऐसा नहीं कि आप इन छोटे-छोटे क्वेश्चन आंसर्स में अप्लाई करें, आपको बड़े क्वेश्चन आंसर में अप्लाई करना होगा, क्योंकि ये ट्रिक्स मेनली बड़े क्वेश्चन आंसर्स में अप्लाई करने के लिए बनी है। और इन ट्रिक्स को अप्लाई करने के बाद इनमें आपको, आपको खुद की क्रिएटिविटी दिखानी होगी और आपको कैरेक्टर अगर आप माइंड में बनाए तो, तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप माइंड में कैरेक्टर नहीं बना पाते story_method में तो आप उसे बुक में ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि आप ड्रॉ करेंगे तो आपको बाद में वो ड्रॉ किया हुआ याद भी रहेगा।
और flow_chart_metod में आपको सिर्फ इतना समझना है कि आप जो भी बॉक्स बनाए, जितना भी बड़ा बॉक्स बनाए, उसमें लाइन छोटी से छोटी डालें और उससे जितना हो सके उतना कंप्रेस करें। क्योंकि अगर आप एंड लिखेंगे ना तो आपके माइंड में पूरा ए एंड डी आएगा, मगर आप वो सिंबल लिखेंगे ना तो आपके माइंड में सिंबल आएगा, जिससे वो वर्ड कंप्रेस दिखता है। ए एंड डी लिखे या फिर वो सिंबल लिखे उससे कुछ फ़र्क तो नहीं पड़ता, मगर, मगर आपका माइंड जो प्रोसेस करता है वही लिखता है। अगर आप ए एंड डी लिखेंगे तो आपको ए एंड डी ही याद रहेगा, अगर आप वो सिंबल लिखेंगे तो सिंबल ही याद रहेगा। और वो सिंबल लिखने के कई फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा कि वो स्पेस कम लेता है। अगर आप वो सिंबल याद रखेंगे तो अगर आप कहीं एग्जाम में, टेस्ट में अगर वो लिखते हैं तो स्पेस भी ज़्यादा बचेगी आपकी। अगर आपकी स्पेस बचेगी तो आप उसमें और ज़्यादा वर्ड्स ऐड कर सकते हैं अपनी, अपनी तरफ से। और अगर आपसे जितना हो सके आप उतना छोटा बॉक्स बनाइए, कि कभी-कभी क्या होता है हम दो वर्ड लिखते हैं पर उसके लिए बहुत बड़ा बॉक्स बनाते हैं। अगर आप बहुत बड़ा बॉक्स बनाएंगे तो उसमें थोड़ा आपको कन्फ्यूजन रहेगा या फिर आपको बाद में वो डिफिकल्ट लगने लगेगा। इसलिए आप छोटा से छोटा बॉक्स बनाने की ट्राई करिए। और link_method में तो आपको उसे प्रैक्टिस करना होगा और उसमें आपको खुद की इमेजिनेशन लगानी होगी कि आपको इससे कौन सा वर्ड सूटेबल लगता है और उससे आप कौन सा वर्ड अच्छी तरीके से लिंक कर पा रहे हैं। ज़्यादातर link_method में हम राइमिंग वर्ड्स को अच्छी तरीके से याद कर पाते हैं, इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप राइमिंग वर्ड्स को यूज़ करें। अगर आप वो अपने लैंग्वेज के यूज़ करते तो भी ठीक है, आप hindi, गुजराती, मराठी कोई भी है, आप अपने लैंग्वेज के वर्ड्स भी उसमें यूज़ कर सकते हैं। बट आपको बाद में वो लिखना नहीं है, आपको english में ही याद रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। ये सिर्फ याद करने की टेक्निक्स है। आप जब इसे लिखे तो आपको एकदम समझ के लिखना होगा कि इसमें बीच में ऑफ, टू, देर ये सब लिखना है, ऐसा नहीं कि नहीं लिखना है। इसके आपको मार्क्स कटेंगे अगर आप नहीं लिखेंगे तो। और बस आज की वीडियो में ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तो बनता है। तो हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।